Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 31 अगस्त 2021 के Dainik Jagran के राष्ट्रीय संस्करण को आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले टोक्यो पैरालंपिक में भारत की ऐतिहासिक सफलता। टोक्यो पैरालंपिक में भारत के लिए सोमवार का दिन ऐतिहासिक सफलता वाला साबित हुआ। महिला निशानेबाज अवनी लेखरा ने भारत को प्रतियोगिता का पहला स्वर्ण पदक दिलाया। वह ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। तो भाला फेंक एथलीट सुमित अंतिल ने नया विश्व रिकॉर्ड बनाते हुए स्वर्ण पदक जीता है। भाला फेंक की एक अन्य स्पर्धा में देवेंद्र झाझरिया ने रजत पदक तो सुंदर सिंह गुज्जर ने कांस्य पदक पर कब्जा जमाया है। चक्का फेंक में योगेश कथुनिया भी रजत पदक जीतने में सफल रहे। अवनी लेखरा ने निशानेबाजी की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक पर निशाना लगाया। उन्होंने दो सौ उनचास दशमलव छह अंक बनाकर विश्व रिकॉर्ड की बराबरी की। वह पैरालंपिक में निशानेबाजी में भी भारत का पहला पदक होगा। हरियाणा के सोनीपत के सुमित अंतिल ने अपने पांचवें प्रयास में नया विश्व रिकॉर्ड बनाते हुए अड़सठ दशमलव पाँच पाँच मीटर दूर तक भाला फेंककर स्वर्ण पदक जीता। उनका पिछला सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन बासठ दशमलव आठ आठ मीटर था, जिसे उन्होंने पांच बार पीछे छोड़ अंतिम थ्रो फॉलो, फॉल रहा था। नेक्स्ट न्यूज है कि काबुल एयरपोर्ट पर अब रॉकेट से हमला। अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर सोमवार को तड़के रॉकेट से हमला किया गया। हालांकि अमेरिकी डिफेंस सिस्टम ने हवा में ही पांच रॉकेटों को नष्ट कर दिया और किसी तरह का नुकसान नहीं हुआ। परंतु यह हमला ऐसे समय में किया गया जब अमेरिका निकासी अभियान के आखिरी चरण में अपने राजनयिकों को काबुल से बाहर भेज रहा है। हमले के बावजूद निकासी अभियान जारी रहा। सी सेवेंटीन विमानों ने कई उड़ानें भरी। आतंकी संगठन इस्लामिक स्टेट के ने हमले की जिम्मेदारी ली है। तालिबान के खिलाफ 20 साल की लड़ाई के बाद अमेरिका मंगलवार यानी कि 31 अगस्त को पूरी तरह से अफगानिस्तान छोड़ देगा। अमेरिकी सेना के मध्य कमान के प्रवक्ता कैप्टन बिल अर्बन ने कहा कि एयरपोर्ट की तरफ पांच रॉकेट दागे गए। मिसाइल रोधी प्रणाली ने इन सभी पांचों रॉकेट को हवा में ही मार गिराया। काबुल के समीप के सलीम कारवां कस्बे में भी रॉकेट गिरने की खबर है। यह स्थान एयरपोर्ट के करीब तीन किलोमीटर दूर है।
नेक्स्ट न्यूज पर आते हैं। नेक्स्ट न्यूज, डीएमआरसी बनाएगा राष्ट्रीय metro rail knowledge centre. Delhi metro rail निगम विश्वविद्यालय मेट्रो स्टेशन परिसर में राष्ट्रीय मेट्रो रेल नॉलेज सेंटर बनाएगा। डीएमआरसी ने इसके निर्माण की प्रक्रिया शुरू कर दी है। उम्मीद है कि अक्टूबर में इसके टेंडर आवंटित की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। इसके बाद डेढ़ साल में यह राष्ट्रीय मेट्रो रेल नॉलेज सेंटर बनकर तैयार हो जाएगा। यह राष्ट्रीय मेट्रो रेल संग्रहालय देश में मेट्रो नेटवर्क के विकास का साक्षी होगा। यहाँ मेट्रो विस्तार, निर्माण में इस्तेमाल की गई अत्याधुनिक तकनीक इत्यादि की जानकारी हासिल की जा सकेगी। डीएमएस, डीएमआरसी का कहना है कि विश्वविद्यालय मेट्रो स्टेशन के परिसर में 3000 वर्ग मीटर क्षेत्र में पीपीपी मॉडल यानी कि सार्वजनिक निजी भागीदारी, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत बहुमंजिल मेट्रो रेल नॉलेज सेंटर का निर्माण किया जाएगा। देखिए, ये जो ट्रिपल पी होता है यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, इसमें सरकारी क्षेत्र और प्राइवेट क्षेत्र दोनों एक साथ मिलकर किसी प्रोजेक्ट को पूरा करते हैं। नेक्स्ट न्यूज है, बढ़ेगी ताकत, सेना खरीदेगी आकाश मिसाइल और ध्रुव मार्क थ्री हेलीकॉप्टर। सेना ने करीब चौदह हजार करोड़ रुपए की लागत से आकाश एस वायु रक्षा प्रणाली मिसाइल प्रणाली की दो रेजिमेंट और 25 आधुनिक हल्के हेलीकॉप्टरों की खरीदने का, को खरीदने का प्रस्ताव भेजा है। रक्षा क्षेत्र में मेक इन इंडिया कार्यक्रम के लिए यह बड़ा प्रोत्साहन है। सूत्रों ने बताया कि प्रस्ताव रक्षा मंत्रालय के पास पहुंच गया है और जल्द ही रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय बैठक में इसे मंजूरी देने पर फैसला किया जा सकेगा। आकाश एस मिसाइलें दरअसल आकाश मिसाइल प्रणाली का नया संस्करण है। इसमें नया स्वदेशी सीकर लगा है जो दुश्मन के विमान या क्रूज मिसाइल को ज्यादा सटीकता के साथ 25 से 30 किलोमीटर दूर मार गिराने में मदद करता है। ये मिसाइलें लद्दाख के बेहद सर्द हालात में काम करने में सक्षम हैं और चीन व पाकिस्तान से लगती सीमाओं पर पर्वतीय एवं अन्य क्षेत्रों में सेना की सभी जरूरतों को पूरा करेगी। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ द्वारा विकसित इस मिसाइल प्रणाली को सेना पहले ही इस्तेमाल कर रही है।
नेक्स्ट न्यूज़ सबके लिए है कि अक्टूबर नवंबर के बीच चरम पर तीसरी लहर। देखिए, एक शोध के द्वारा बताया गया है कि देश में कोरोना की तीसरी लहर अक्टूबर और नवंबर के बीच चरम पर हो सकती है, लेकिन इसकी तीव्रता दूसरी लहर की तुलना में काफ़ी कम होगी। महामारी के गणितीय सूत्र से आकलन में शामिल एक विज्ञानी ने यह बात सोमवार को कही है। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्था कानपुर के विज्ञानी मणिंद्र अग्रवाल ने कहा कि अगर कोई नया स्वरूप नहीं आता है तो स्थिति में बदलाव की संभावना नहीं है। वह तीन सदस्यीय विशेष दल का हिस्सा है जिसे संक्रमण ने बढ़ोतरी का अनुमान लगाने का कार्य दिया गया है। अगर तीसरी लहर आती है तो देश में प्रतिदिन एक लाख मामले सामने आएंगे, जबकि मई में दूसरी लहर के चरम पर रहने के दौरान प्रतिदिन चार लाख मामले सामने आ रहे थे। दूसरी लहर में हजारों लोगों की मौत हुई थी, कई लाख लोग संक्रमित हो गए थे। अग्रवाल ने ट्वीट किया कि अगर नया म्यूटेंट नहीं होता है तो यथास्थिति बनी रहेगी और सितंबर तक अगर 50 फीसदी ज़्यादा संक्रमण म्यूटेंट सामने आता है तो नए वेरिएंट सामने आएगा। आप देख सकते हैं कि नए स्वरूप में से ही तीसरी लहर आएगी और इस स्थिति, इस स्थिति में नए मामले बढ़कर प्रतिदिन एक लाख हो जाएंगे। इसलिए अगर आप भी लापरवाही बरत रहे हैं तो कृपया सतर्क हो जाइए और कहीं पर भी अगर आप बाहर निकल रहे हैं, मार्केट जा रहे हैं, कोचिंग जा रहे हैं या फिर कहीं भी अगर अगर आप घर से बाहर निकल रहे हैं तो आप सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करिए और मास्क जरूर लगाइए और अपने हाथों को सैनिटाइज जरूर करते रहिए। समय से पहले पूरा हो सकता है देश भर में संपूर्ण टीकाकरण का अभियान। कोरोना टीकाकरण की बढ़ी रफ्तार से समय से पहले ही टीकाकरण की उम्मीद बढ़ा दी है। सोमवार तक देश में वैक्सीनेशन की चौंसठ करोड़ डोज दी जा चुकी है। इकतीस दिसंबर तक चौरानवे करोड़ वयस्कों को कुल एक सौ अट्ठासी करोड़ डोज उपलब्ध कराने का लक्ष्य है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारियों को उम्मीद है कि वैक्सीन वैक्सीन की अगस्त महीने से बढ़ी सप्लाई से इस लक्ष्य को समय से पहले ही हासिल कर लिया जाएगा। स्वास्थ्य मंत्रालय के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि अगस्त में सीरम इंस्टीट्यूट और भारत बायोटेक दोनों ने लगभग 18 करोड़ डोज की सप्लाई का अनुमान था। इन दोनों कंपनियों ने अनुमान से 2 करोड़ डोज अधिक की सप्लाई करी। इसके चलते 1 अगस्त से 30 अगस्त के बीच 17 करोड़ से अधिक टीके लगाने में सफलता मिली है। नेक्स्ट न्यूज़ है, अफगान संकट के दौर में कतर बना दुनिया के लिए खास। अफगानिस्तान से अमेरिका के सैनिकों की वापसी के बाद कतर दोनों देशों के बीच संपर्क में प्रमुख भूमिका निभाएगा। हजारों लोगों को काबुल एयरपोर्ट से लाकर पहले कतर में ही रखा गया, वहां से अन्यत्र भेजा गया। मौजूदा परिस्थिति में इस छोटे से अरब देश की भूमिका इसलिए महत्वपूर्ण हो गई है क्योंकि उसके अमेरिका और तालिबान दोनों से अच्छे रिश्ते हैं। अच्छे रिश्तों के चलते ही कतर में अमेरिकी सैन्य अड्डा है और अफगानिस्तान की सत्ता से हटने के बाद तालिबान कतर की राजधानी दोहा से ही अपना राजनीतिक कार्यालय चला रहा है। अमेरिका ने शनिवार तक अफगानिस्तान से एक लाख तेरह हजार पाँच सौ लोग निकाले हैं। इनमें से चालीस प्रतिशत को कतर में कुछ देर के लिए रोका गया और उसके बाद आगे के लिए रवाना कर दिया गया। काबुल से आए हजारों लोग अभी भी कतर में हैं। कतर से सोमवार को हुई प्रमुख देशों और संगठनों की वर्चुअल मीटिंग में शिरकत की है, जिसमें अफगानिस्तान की स्थिति पर विचार किया गया है। नेक्स्ट न्यूज है, चीन ने अमेरिका से कहा तालिबान को सही राह दिखाए दुनिया। चीन के विदेश मंत्री वांग यी ने अपने अमेरिकी समकक्ष एंटनी ब्लिंकन से अफगानिस्तान को लेकर फोन पर बात की। रविवार को हुई बातचीत में चीनी नेता ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय को अफगानिस्तान के नए तालिबान शासकों के साथ संपर्क स्थापित करना चाहिए और उनका सकारात्मक रूप से मार्गदर्शन करना चाहिए। विदेश मंत्रालय, चीन के विदेश मंत्रालय की तरफ से जारी बयान के मुताबिक वांग ने यह भी कहा कि अफगानिस्तान को आर्थिक और मानवीय मदद मुहैया कराने के लिए अमेरिका को अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के साथ काम करना चाहिए। अफगानिस्तान की नई सरकार को सुचारू रूप से सरकार चलाने में मदद करनी चाहिए और सामाजिक स्थिरता और अफगानिस्तान के मुद्दों के अवमूल्यन को रोकने के लिए काम करना चाहिए। नेक्स्ट न्यूज़ है बिजनेस पेज से कि प्रदूषण घटाने की कोशिश में महंगे हो रहे वाहन, मारुति भी बढ़ा रही है दाम। त्योहारी सीजन में बहुत बड़ी संख्या में ग्राहक कार, बाइक समेत अन्य वाहन खरीदते हैं। ऐसे संकेत हैं कि इकोनॉमी में सुधार की वजह से ज़्यादा लोग इस त्योहारी मौसम में नई कार खरीदने की योजना बना रहे हैं, लेकिन इस बार ग्राहकों को ज़्यादा कीमत अदा करनी होगी। इसकी वजह यह है कि देश की सबसे बड़ी कार कंपनी मारुति सुजुकी ने सितंबर से वाहनों के दाम बढ़ाने की घोषणा की है। कई अन्य कंपनियों ने भी लागत मूल्य बढ़ने की वजह से दाम बढ़ाने की तैयारी कर रखी है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में स्टील, तांबा, प्लास्टिक व लोहा ही नहीं, रेडियम और कैलेडियम जैसी बहुमूल्य धातुओं की कीमतों में भारी इजाफा हुआ है। मोबाइल फोन सेवा महंगी होने की संभावना। मोबाइल फोन सेवा प्रदान करने वाली अग्रणी कंपनी भारती एयरटेल जल्द मोबाइल फोन की सेवा दरों में बढ़ोतरी कर सकती है। कंपनी के चेयरमैन सुनील भारती मित्तल ने निवेशकों के साथ बातचीत में इसके संकेत दिए हैं। उन्होंने कहा कि टेलीकॉम कंपनियों को व्यवहारिक बनाने के लिए सेवा दरों में बढ़ोतरी जरूरी है। मित्तल ने इस साल के अंत तक दरों में तैंतीस फीसदी तक की बढ़ोतरी की जरूरत बताई है। एयरटेल की तरफ से आए इस बयान के बाद वोडाफोन आइडिया और रिलायंस जियो की तरफ से भी दरों में बढ़ोतरी के कयास लगाए जा रहे हैं। मित्तल ने कहा कि एयरटेल को फिलहाल प्रति यूजर से औसतन एक सौ छियालीस रुपए का राजस्व प्राप्त होता है, जिसे कंपनी इस वर्ष के अंत तक दो सौ रुपए तक ले जाना चाहती है।
नेक्स्ट न्यूज़ है एडिटोरियल पेज से और पहला आर्टिकल लिखा है पूर्व सैनिक एवं पूर्व प्रशासक आर विक्रम सिंह ने और आर्टिकल लिखा गया है कालू काबुल पर पाकिस्तान का काला साया। बीते दिनों काबुल एयरपोर्ट पर हुए आतंकी हमले के दोषियों की सजा देने के लिए अमेरिका ने जिस नरसंहार में एयर स्ट्राइक को अंजाम दिया, वहां से पाकिस्तान का पेशेवर सॉरी पेशावर शहर ढाई घंटे की दूरी पर है। इसी नरसंहार में ही IS Khorasan का मुख्यालय है, जिसने गत सप्ताह काबुल एयरपोर्ट पर आत्मघाती हमले के लिए हमले किए, जिसमें सैकड़ों लोग मारे गए। नरसंहार के लिए अब अमेरिका ने भी एक तरीके से कह सकते हैं कि जो ड्रोन हमला किया था वो नरसंहार ही माना जाएगा। दरअसल IS Khorasan वह अंकुश है जिससे पाकिस्तान तालिबान को नियंत्रित करेगा। इसकी कीमत अफगानिस्तान सहित शेष विश्व को ही चुकानी होगी। यदि दोहा में तालिबान से हुई वार्ता में अफगानिस्तान की चुनी हुई अशरफ गनी सरकार को भी महत्ता मिल, मिली होती तो किसी स्वीकार्य समझौते में अमेरिका एक गारंटर की भूमिका में होता तो क्या अमेरिकी वापसी की स्थिति में ऐसी ही अफरा तफरी मची होती? ऐसा नहीं हुआ और इसका ही परिणाम यह है कि 20 साल बाद वही तालिबान फिर से अफगानिस्तान पर काबिज हो गया, जिसे अमेरिका ने ही बेदखल किया था। पाकिस्तान को लेकर लेकर निशाने पर आए अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन ने कहा कि हम वहां राष्ट्र निर्माण के लिए नहीं गए थे। यदि ऐसा है तो 2 मई 2011 को पाकिस्तान से ओसामा बिन लादेन को मारने के बाद अमेरिका को अफगानिस्तान से भी निकल जाना चाहिए था। आखिर अफगान का मूल खलनायक कौन है? पाकिस्तान। पाकिस्तानी सैन्य शासन की मंशा हमेशा से अफगानिस्तान को अपने सांचे में ढालने की रही है। जब डूरंड रेखा और पख्तूनिस्तान को लेकर विवाद बढ़ा तब पाकिस्तान ने पख्तून राष्ट्रवाद की काट के लिए इस्लामिक अभियान का मुद्दा चलाया। इससे पख्तूनिस्तान का मुद्दा हाशिए पर चला गया। इसी दौरान अफगान राष्ट्रपति दाऊद का झुकाव सोवियत संघ के बजाय पश्चिम की ओर रहा, रहा था। रूसियों की तरह अमेरिका भी अमेरिकी भी जानते हैं जान रहे हैं कि उनकी अफगान समस्या की जड़ में पाकिस्तान है, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान को निशाना नहीं बनाया, जबकि पाकिस्तान की सैन्य महत्वाकांक्षाएं ही इसे पूरे इलाके को अस्थिरता का कारण बना रही हैं। अपने पूरब में पाकिस्तान कश्मीर चाहता है और अफगानिस्तान में इसकी इच्छा रणनीतिक पैठ बनाने की है। वहीं 9/11 के बाद जब अमेरिका को अफगानिस्तान में सेनाएं उतारनी पड़ी तब इस भुआबद्ध देश में अभियान के लिए पाकिस्तान अमेरिका की मजबूरी बन गया। पाकिस्तान के सहयोग से तालिबान के विरुद्ध यह अभियान रणनीतिक विरोधाभास की मिसाल है। इस लड़ाई में पाकिस्तान को दोनों पक्षों में शामिल रहा है।
तालिबान की तत्कालिक लक्ष्य धार्मिक शासन की स्थापना है, जबकि पाकिस्तान, कश्मीर और चीन संपूर्ण हिमालय क्षेत्र पर वर्चस्व चाहता है। भारत तीनों का लक्ष्य है। अच्छी बात यह है कि हमारी तुष्टिकरणवादी रचनात्मक नीतियों की प्रधानमंत्री मोदी के दौर में कायापलट हो रही है। अब भारत अमेरिकी सैन्य सहयोग को हिमालयन राष्ट्र रक्षा सहयोग संगठन जैसे किसी विचार के साथ धरातल पर उतारना जरूरी है। ये तीनों देश भारत की नक्सल माओवादी शक्तियों के साथ जिहादी मजहबी का राष्ट्र विरोधी विभाजनकारी संगठनों को अति सक्रियता की ओर ले जाएंगे। नेक्स्ट आर्टिकल है ज्ञान परंपरा का हिस्सा बने संस्कृत। हालांकि इसमें कोई भी ऐसा फैक्ट नहीं है जिसे हम डिस्कस करें और भरोसे लायक नहीं तालिबान, तालिबान की न्यूज़ अक्सर हम डिस्कस कर ही रहे हैं, इसलिए इन दोनों आर्टिकल को हम डिस्कस नहीं करेंगे। तो ये स्पोर्ट्स पेज में जो न्यूज़ थी उसे हम डिस्कस कर ही चुके हैं, जो कि क्योंकि Dainik Jagran की पहली ही मेन जो हेडिंग थी वो जो स्वर्ण पदक जीते गए हैं उससे थी। एक न्यूज़ है कि स्टुअर्ट बिन्नी का प्रथम श्रेणी व अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास। भारतीय ऑलराउंडर स्टुअर्ट बिन्नी ने सोमवार को प्रथम श्रेणी और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। सैंतीस वर्षीय बिन्नी ने अपने कैरियर की शुरुआत अपने राज्य कर्नाटक की तरफ से की है। उन्होंने भारत की तरफ से छह टेस्ट, चौदह वनडे और तीन टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैचों में हिस्सा लिया है। उनके पिता रोजर बिन्नी भी भारत की तरफ से खेलते थे। स्टुअर्ट बिन्नी ने कहा कि मैंने प्रथम श्रेणी और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने का फैसला किया है। बिन्नी ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अधिक रन नहीं बनाए, लेकिन उन्होंने बांग्लादेश के खिलाफ जून 2014 में ढाका में वनडे मैच में केवल चार रन देकर छह विकेट लिए थे। यह भारत की तरफ से वनडे में सर्वश्रेष्ठ गेंदबाजी प्रदर्शन है। उन्होंने अनिल कुंबले का रिकॉर्ड तोड़ा, जिन्होंने उन्नीस सौ तिरानवे में वेस्टइंडीज के खिलाफ बारह रन देकर छह विकेट लिए थे। बिन्नी को पिचानवे प्रथम श्रेणी मैचों में खेलने का अनुभव है। महेंद्र सिंह धोनी ने उन्हें कुछ टेस्ट मैचों में आजमाया था, लेकिन उन्हें विशेष सफलता नहीं मिली। इंग्लैंड के खिलाफ 2014 में अपने पदार्पण टेस्ट में उन्होंने अठहत्तर रन बनाए थे। यह छह टेस्ट मैचों में उनका एकमात्र अर्धशतक है। तो ये आज का 31 अगस्त 2021 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो में अगर आपको और कोई चेंजमेंट चाहिए या इसमें कुछ भी आपको बदलाव चाहिए, आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता सकते हैं। आपके कमेंट मोटिवेशन का काम करते हैं। आप जो चीज़ें कमेंट माध्यम से बताते हैं उससे मोटिवेशन मिलता है और सुधार के लिए भी प्रेरित होता हूँ। तो I hope वीडियो अच्छा लगा होगा। देखने के लिए धन्यवाद।